Hi everyone, radha swada channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ एक बहुत ही special chutney की रेसिपी, जो है हमारा टमाटर और आलू का chutney. इसे बनाना बहुत इजी है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही चटपटा लगता है। इसे आप किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, बट ये स्पेशली litti के साथ खाया जाता है, तो आप इसे चोखा भी कह सकते हैं litti का। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलें। तो इस chutney को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इस तरह का एक टोस्टर लिया है, जो आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। और इसे हम गैस पे रख देंगे। गैस का फ्लेम ऑन करके गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर लेंगे। और मैं यहाँ पे ले रही हूँ तीन बड़े साइज़ का इस तरह का टमाटर, और टमाटर बिल्कुल अच्छे से पका हुआ होना चाहिए। और टमाटर को हम लो फ्लेम पे पकाएंगे। इसे हम पलटते हुए पकाएंगे ताकि ये एक तरफ से बिल्कुल ज़्यादा ना जल जाए। तो इसे हम पलट पलट के पका लेंगे। तो टमाटर को रखे हुए थोड़ी देर हो चुकी है, तो हम चिमटे की मदद से इस तरह से टमाटर को सावधानी से पलट लेंगे। और देखिए नीचे से पकना शुरू हो गया है। तो इसे हम तब तक पकाएंगे पलट पलट के जब तक कि टमाटर बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए पक के, और इसका जो ऊपर का स्किन है वो बिल्कुल ब्लैक सा ना हो जाए, तब तक हम इसे पलटते हुए अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, टमाटर बहुत ही अच्छे से पक चुका है और सॉफ्ट भी हो चुका है। इसे पकाने में लगभग दस मिनट का टाइम लगा है। अब हम गैस का फ्लेम बंद करके इसे प्लेट में निकाल लेंगे। और देखिए टमाटर बहुत ही अच्छे से पका है। टमाटर को आप जितना अच्छे से पकाएंगे chutney का जो स्वाद है उतना ही अच्छा आएगा। मैंने यहाँ पे इसे प्लेट में निकाल लिया है और इसे हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसका जो ऊपर का स्किन है उसे हम हटा लेंगे। ये अभी बहुत ज़्यादा गर्म है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लगभग टमाटर ठंडा हो चुका है और देखिए इसका जो स्किन है कितनी आसानी से निकल जा रहा है। तो सारे टमाटर को हम इसी तरह से छील लेंगे। आप चाहे तो इसे पानी में भी रख के छील सकते हैं, इससे भी ये बहुत ही आसानी से स्किन को छोड़ देगा। तो यहाँ पे मैंने सारे टमाटर को छील लिया है। अब हम इसे एक बड़े से बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हम टमाटर को इस तरह से मैश करेंगे। ये इतना ज़्यादा सॉफ्ट है कि ये हाथ से ही अच्छे से मैश हो जाएगा। आप चाहे तो इसे ग्राइंडर जार में भी ग्राइंड कर सकते हैं और इसका जो ऊपर का हार्ड पोर्शन है उसे हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, टमाटर का एक प्योरे सा बन गया है। हमें बिल्कुल स्मूथ प्योरे नहीं चाहिए इस chutney के लिए। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा साइज़ का आलू। आलू को मैंने उबाल के हल्का सा मैश कर लिया है। अब हम दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे स्पून की मदद से या फिर हाथ की मदद से भी आप अच्छे से दोनों को मिक्स कर लें। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा टमाटर और आलू बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है। हमें इसे बिल्कुल स्मूथ नहीं करना है, इसी तरह से रखना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था जिसे मैंने बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। बिल्कुल बारीक कट करके ही आप यहाँ पे प्याज ऐड करें। इसके साथ ही मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ दो लहसुन की कली बारीक चॉप किया हुआ। आप इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं और अगर आपको लहसुन पसंद नहीं है तो आप यहाँ पे इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इसके साथ ही मैंने यहाँ पे डाला है थोड़ी सी धनिया की पत्ती चॉप करके।
और अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ नमक, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच के करीब सरसों का तेल। सरसों का तेल हमें यहाँ पे कच्चा ही ऐड करना है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है chutney में। और अब हम एक बार सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये बहुत ही टेस्टी हमारा chutney बन गया है, chutney या चोखा। अब हम इसमें लास्ट चीज़ ऐड करेंगे। गैस का फ्लेम हम ऑन कर लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर लेते हैं। और अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक सूखी हुई लाल मिर्च। देखिए इस तरह का, इसे हम इस तरह से आग पे पका लेंगे, भून लेंगे। देखिए इस तरह से हल्का हल्का हमें इसे आग के ऊपर रखना है। देखिए इस तरह से, ताकि ये पूरा अच्छे से जल जाए। और अब हम इसे बुझा लेते हैं। देखिए अच्छे से पक चुका है, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब हम मिर्ची को इस तरह से थोड़ा थोड़ा तोड़ेंगे और मसलते हुए chutney में इस तरह से मिक्स करते जाएंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। और जिस हाथ से आप मिर्ची को मसल रहे हैं उस हाथ को अच्छे से वॉश कर लें, क्योंकि मिर्ची का जो तीखापन है वो हाथ में लग जाता है। अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये बहुत ही टेस्टी सा हमारा chutney प्लस चोखा बनके तैयार हो चुका है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा चटपटा लगता है। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, पराठा हो या रोटी या फिर litti के साथ, तो ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फिर मिलते हैं किसी और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you, bye.